नमस्कार दोस्तों, stock market hindi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे कुछ पांच क्वालिटी stocks की जो फाइनेंशियली और फंडामेंटली सॉलिड कंपनियां हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, और वेरियस सेगमेंट से बिलोंग करती है। और अगर आप एक इन्वेस्टर हो जो लंबे टाइम का सोच रहे हो investment करने का, तो ये stocks आपके लिए बहुत शानदार हो सकते हैं, जो एक Multibagger रिटर्न जो कहते हैं ये वो बनाकर दे सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, ये सभी के सभी stocks पांच stocks में से चार stocks at present small cap के हैं। तो सोच सकते हैं कि इनमें अगर लंबे टाइम के लिए निवेश किया जाए तो कितना बेहतर रिटर्न बनाकर आपको मिल सकता है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो ऐसे stocks में और जो भी मैं stocks बता रहा हूं आपको वो फाइनेंशियली बहुत स्ट्रांग कंपनियां हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आप देखेंगे आगे। सो फ्रेंड्स, सबसे पहली कंपनी जो एक वायर्स और केबल्स की मैन्युफैक्चरिंग करती है और बहुत पुरानी कंपनी अपने फील्ड में 1968 में एस्टेब्लिश्ड हुई है। कंपनी का नाम है KEI industries limited. At present भी ये stock बहुत छोटा है, मार्केट कैप के हिसाब से मात्र 15,000 करोड़ का भी मार्केट कैप नहीं है अभी। जी हाँ फ्रेंड्स, करंट प्राइस 1500-1600 के दरमियान चल रहा है। 52 वीक हाई सोलह सौ बासठ का है। stock का पी 33 का है। आर ओ सी, आर ओ ई सब कुछ बढ़िया है, देख सकते हैं 24% के अराउंड। आर ओ ई है 19% के अराउंड। कंपनी पर डेप्ट भी मात्र नाम मात्र है, 186 करोड़ का डेप्ट। रिजर्व अच्छा खासा है कंपनी के पास, देख सकते हैं, जो 2300 के ऊपर का रिजर्व है, 2300 करोड़ के ऊपर का। Profit growth, sales growth long run में देखिए तो ये भी आपको शानदार देखने मिलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कंपनी की बढ़िया प्रॉफिट ग्रोथ है, सेल्स ग्रोथ है, कंसिस्टेंटली कंपनी का जो प्राइस चार्ट है लगातार भागे ही जा रहा है। अच्छी खासी सेल्स ग्रोथ कंपनी जनरेट कर रही है, प्रॉफिट ग्रोथ भी जनरेट कर रही है। और साथ ही साथ stock प्राइस के जो सीएजीआर की बात करता हूं मैं हमेशा, तो वहां भी कंपनी अच्छा खासा रिटर्न बनाकर दे रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, देख सकते हैं। और अच्छे खासे रिटर्न ऑन इक्विटी भी कंपनी के देखने मिलते हैं। इनका शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आप देखेंगे तो यहाँ एफ आईज और डी आईज की जो होल्डिंग है वो आप देख सकते हैं, 26-27% की एफ आईज की होल्डिंग है, डी आईज की 18%। तो इतनी ज़्यादा होल्डिंग ये लोग भी करके बैठे हैं। और ये stock हर दो साल में आपका पैसा डबल कर देगा। जी हाँ फ्रेंड्स, जिस हिसाब से इनका जो सीएजीआर है 50% के अराउंड देखने मिलता है लॉन्ग रन में, तो 40% के अबो का रिटर्न तो देते ही आए लॉन्ग टर्म में भी। तो ऐसी कंपनियों को आप ढूंढिए और ऐसे stocks में निवेश कीजिए, और जितना अमाउंट आपको लगता है कि स्मॉल कैप में डालना चाहिए उतना ही निवेश कीजिएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, के ई आई इंडस्ट्रीज खराब कंपनी नहीं है, लंबी अवधि के लिए सोचेंगे तो आपको बहुत शानदार रिटर्न बनाकर मिल सकता है। अब बात करूँ नेक्स्ट कंपनी, उसका नाम है Balaji Amines. ये भी कंपनी स्पेशलिटी केमिकल्स फील्ड में काम करती है। देख सकते हैं methyl amines, ethyl amines, derivatives of speciality chemical और फार्मा एक्सिपिएंट्स की मैन्युफैक्चरिंग करती है। कंपनी का अच्छा खासा मार्केट share इनके फील्ड में। जी हाँ फ्रेंड्स, मार्केट कैप की बात करूँ तो 10,000 करोड़ का भी अभी नहीं है और अच्छी खासी गिरावट में बीच में ये stocks और भी आई थी और एट प्रेजेंट रिकवरी देखने मिलती है। 52 वीक हाई देखा जाए तो 4000 का है और stock का करंट प्राइस जो 3000 के आसपास चल रहा है। जी हाँ फ्रेंड्स, आगे बात करूँ आर ओ सी, देख सकते हैं फिफ्टी परसेंट का है, R O E thirty four percent, डेप्ट बिल्कुल भी नहीं है, देख सकते हैं एक सौ ग्यारह करोड़ है मात्र। और रिजर्व की बात करूँ तो चौदह सौ करोड़ से ज़्यादा का रिजर्व नजर आता है। कंपनी के सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ भी आप देख सकते हैं लॉन्ग टर्म में भी। तो फाइनेंशियली कंपनी की ग्रोथ बहुत सॉलिड हो रही है, देख सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, सत्ताईस परसेंट के अराउंड प्रॉफिट ग्रोथ है लास्ट टेन ईयर्स में, थर्टी सिक्स परसेंट फाइव ईयर्स में और थ्री ईयर्स में फोर्टी सेवन परसेंट। कंपनी की आर ओ ई पच्चीस से तीस परसेंट की है और जो stock प्राइस का जो सीएजीआर है वो भी देख सकते हैं पिछले तीन सालों में एक सौ तीन परसेंट का, और फिलहाल एक साल में अभी stock प्राइस का जो रिटर्न है निगेटिव फाइव परसेंट पर है। तो बढ़िया कंपनी है Balaji Amines, ऐसे stocks में invest कीजिए लॉन्ग टर्म में। जी हाँ फ्रेंड्स, फिलहाल शॉर्ट टर्म में ये stock काफ़ी आपको वोलेटाइल नजर आएगा, लेकिन लॉन्ग रन जर्नी में ये आपको बहुत शानदार रिटर्न बनाकर दे सकते हैं। अब बात करूँ नेक्स्ट कंपनी जिसका नाम है allcargo logistics लिमिटेड। जी हाँ फ्रेंड्स, तो लॉजिस्टिक सर्विसेज प्रोवाइड करने में ये कंपनी भी दिग्गज कंपनी है, बहुत अच्छी प्रॉफिट कंपनी में देखने मिल रही है एट प्रेजेंट। इसके फाइनेंशियल्स बहुत तेजी से सुधरते आ रहे हैं, तो अभी उठा लिए तो ये stocks बहुत तेजी से भागने वाला है। आप देखेंगे एट प्रेजेंट ये कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है जो ग्यारह हज़ार बारह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है मात्र। अभी भी ये stock 52 वीक हाई पर है, लेकिन यहाँ से ये stocks में तेजी आ सकती है। जी हाँ फ्रेंड्स, आर ओ सी कंपनी का देख सकते हो 26%, आर ओ ई 32%। डेप्ट कंपनी में के पास है फिलहाल अठारह सौ उन्नीस सौ करोड़ का, लेकिन रिजर्व भी है उनके पास उससे डबल। कंपनी अपने बिजनेस को बहुत अच्छी तरह से रन कर पा रही है। सेल्स ग्रोथ 43% की रही है लास्ट थ्री इयर्स में, प्रॉफिट ग्रोथ 56% की लास्ट थ्री इयर्स में, आर ओ ई कंपनी का 13 से 17% का है फिलहाल, और पिछले तीन सालों में stock प्राइस ने 72% का एनुअल सीएजीआर देते आई है कंपनी। आगे बात करते हैं कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आप देख सकते हैं, तो प्रमोटर्स की जो हिस्सेदारी है 70% के अराउंड है, लेकिन एफ आईज फिलहाल 9% की हिस्सेदारी रखते हैं और डी आईज भी 2.13% की। तो एफ आईज डी आईज भी धीरे धीरे एंट्री करने लगे हैं ऐसे stocks में। तो allcargo logistics लिमिटेड ये कंपनी भी बहुत अच्छी कंपनी हो सकती है। जी हाँ फ्रेंड्स, फिलहाल स्मॉल कैप है, ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा। अब बात करते हैं हमारी नेक्स्ट कंपनी। जी हाँ फ्रेंड्स, तो कंपनी का नाम है Hindustan foods लिमिटेड, जो कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग करती है various FMCG product including food, home care, personal care, beverages etcetera. Company के पास शानदार क्लाइंट बेस है और अच्छे फाइनेंशियल और फंडामेंटल इस कंपनी के भी हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, मार्केट कैप मात्र 7,700 करोड़ का है। एट प्रेजेंट ये stock वापस से अपने 52 वीक हाई के करीब आ चुका है। बहुत पहले हमने कवर किया था जब इसका प्राइस साढ़े चार सौ, पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ के लेवल पर था, लेकिन कुछ दिनों से इस stock में काफ़ी तेजी देखने मिल रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, stock एट प्रेजेंट 134 के पी पर आ चुका है। आरओसी की बात करूँ दोनों ही 16-17% पर है, आरओसी आरओई। कंपनी के ऊपर डेप्ट 422 करोड़ की है और रिजर्व देखा जाए तो 315 करोड़ का है। तो डेप्ट थोड़ा ज़्यादा देखने मिलता है, जो डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है 1.25 का।
जी हाँ फ्रेंड्स, बाकी कंपनी के फाइनेंशियल्स में कोई दिक्कत नहीं है, सेल्स ग्रोथ अच्छी है, प्रॉफिट ग्रोथ भी अच्छा है। stock का जो प्राइस है कंसिस्टेंटली भागता ही जा रहा है। एट प्रेजेंट अच्छे खासे मूवमेंट इसमें देखने मिल रहे हैं। Compounded sales growth, profit growth ये भी देख सकते हो। आर ओ ई सेवनटीन परसेंट के अराउंड है और जो सीएजीआर है वो भी आप देख सकते हैं, बहुत बेहतरीन रिटर्न बनाकर देने वाली ये भी कंपनी रही है पिछले कुछ सालों में। जी हाँ फ्रेंड्स, देखा जाए तो नाइन्टी परसेंट का सीएजीआर देखने मिलता है लास्ट टेन ईयर्स में और लास्ट थ्री ईयर्स में सेवेंटी नाइन परसेंट का। जी हाँ फ्रेंड्स, तो बढ़िया कंपनी है। आगे इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न भी एक बार देख लेते हैं। तो जहाँ एफ I S और डी I S छः साढ़े छः परसेंट की होल्डिंग रखते हैं और प्रमोटर्स सिक्सटी फाइव परसेंट के अराउंड होल्डिंग रखते हैं। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट कंपनी की बात करते हैं, उस कंपनी का नाम है एस आर एफ लिमिटेड। जी हाँ फ्रेंड्स, जो various diversified business segment cover करती है, fluorochemicals, speciality chemicals, packaging films, technical textile and coated और लैमिनेटेड फैब्रिक्स बनाती है। मार्केट कैप के हिसाब से एक मिड कैप कंपनी हो चुकी है। सिक्सटी सेवन थाउजेंड करोड़ से ज़्यादा का मार्केट कैप है। फिलहाल बाईस सौ तेईस सौ के रेंज में आते देखने मिल रही है। बीच में अच्छे खासे फिफ्टी टू वीक हाई कंपनी ने जनरेट किए हैं twenty eight hundred and sixty five rupees की। जी हाँ फ्रेंड्स, तो ये कंपनी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए बढ़िया है, जो भी मैंने आज वीडियो में कवर किए हैं। आर ओ सी इस कंपनी का देख सकते हो, आर ओ ई दोनों ही ट्वेंटी फोर परसेंट पर है। कंपनी के ऊपर डेप्ट है तीन हज़ार आठ सौ करोड़ का, लेकिन इनके पास रिजर्व भी उससे दुगना है। जी हाँ फ्रेंड्स, बाकी sales growth, profit growth company में बढ़िया है। आगे बात करूँ इस कंपनी के कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ, वो भी आप देख सकते हैं। तो अच्छी खासी सेल्स ग्रोथ रही है लॉन्ग टर्म में, और कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ भी जो पिछले तीन सालों में फोर्टी थ्री परसेंट, पाँच सालों में थर्टी परसेंट। कंपनी के पास आर ओ ई देख सकते हैं इनका एटीन टू ट्वेंटी परसेंट का देखने मिलता है। stock प्राइस के रिटर्न की बात करूँ तो ये भी फिफ्टी परसेंट के अराउंड सीएजीआर रहा है। आगे शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आप देख सकते हैं, जहाँ एफ आईज और डी आईज बहुत अच्छी खासी होल्डिंग रखते हैं इन stocks में। जी हाँ फ्रेंड्स, देख सकते हैं नाइनटीन परसेंट, फोर्टीन परसेंट इस तरह से एफ आईज और डी आईज की होल्डिंग है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो सोच सकते हैं ये सारे stocks के बारे में। तो इनमें से एक भी कंपनी खराब नहीं बता रहा हूँ आपको। जी हाँ फ्रेंड्स, भले कंपनियों का मार्केट कैप छोटा है, कोई स्मॉल कैप है, तो उनमें आपको investment भी छोटा ही करना है। बाकी एस आर एफ में आप अच्छा खासा पैसा लगाकर चल सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, तो ये सभी stocks एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए बढ़िया क्वालिटी stocks हमने बताए हैं। अगर आपके Portfolio में ये stocks नहीं हैं तो कुछ ना कुछ क्वांटिटी में अच्छी खासी गिरावट होने पर ही उठाएं तो भी चलेगा। जी हाँ फ्रेंड्स, एक दो क्वांटिटी पिक करते रहें लॉन्ग रन के लिए। तो बढ़िया क्वालिटी stocks है, एक कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट सभी के सभी stocks का फोर्टी परसेंट के अबव आपको देखने मिला है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो सोचिए इन stocks के भी बारे में, और स्मॉल कैप है तो खास ध्यान रहे कि वोलेटिलिटी देखने मिल सकती है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आज की यह वीडियो आपको जरूर पसंद आई हो। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, और साथ ही stock market hindi में इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर हिट करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप।